Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ansh और आप देख रहे हैं bitten tech YouTube channel. तो इस वीडियो में हम एक और CTF machine solve करेंगे। ये एक Windows based machine है जो कि HackTheBox से मैंने उठाई है। इसका नाम है Remote. इसकी मुझे आईपी मिली हुई है, मैंने इस मशीन को स्पॉन कर लिया है। तो हम डायरेक्टली जंप करते हैं इसके एन्यूमरेशन में। काफ़ी मज़ा आने वाला है, काफ़ी नई चीज़ें सीखने वाले हो आप इस मशीन से। और Windows based है तो और ज़्यादा हेल्प होने वाली है आपको प्रिपरेशन में, लाइक OSCP या कोई और एग्जाम या जनरल CTF practice के लिए भी, क्योंकि Windows की मशीन ज़्यादा नहीं मिलती है और Windows पर ज़्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है और इसको सॉल्व करने में लोगों को प्रॉब्लम बहुत होती है एज़ कंपेयर टू linux। तो इसलिए मैंने Windows पे फोकस किया। तो इसकी आईपी मुझे मिली हुई है ten dot ten dot ten dot one eighty. इस पर हम सबसे पहले nmap scan run करते हैं, nmap, और ये लिखा हुआ है पहले से माइनस कैपिटल पी एन और वर्बोस। फिर स्पीड बढ़ाते हैं टी फाइव, सारे पोर्ट्स ten dot ten dot ten dot one eighty. तो इसको रन होने देते हैं। वैसे मैंने इसके ऊपर पहले किया हुआ है तो मैं बता दूं कि बहुत सारे पोर्ट्स खुले हुए हैं, आपको दिख भी रहे हैं। तो 135 तो कॉमन खुलता है, वहाँ से ज़्यादा कुछ आप कर नहीं सकते हो। 445 भी ओपन है अगर आप आ, चलो देखते हैं कि SMB में क्या मिलता है हमको। S M B client L one eighty. तो मेरे पास पासवर्ड तो नहीं है तो मैं नहीं दे पाऊँगा, तो it's access denied, तो कुछ है नहीं हमारे पास। पोर्ट 21 ओपन है तो FTP करके देखते हैं ten dot ten dot ten dot one eighty. Anonymous अगर है तो let's try anonymous login. Okay, allowed है। I am not giving any password. Okay, तो यहाँ कुछ नहीं है, मतलब एनोनिमस लॉगिन के बाद भी कुछ नहीं है, तो इससे हमको कुछ हेल्प मिलने वाली नहीं है, तो एग्जिट कर लेते हैं। उसके बाद कौन से और पोर्ट्स ओपन है, 111, ये इंटरेस्टिंग है। तो एक्चुअली में ये पोर्ट RPC port है, लाइक ये बताता है कि कौन कौन सी और सर्विसेज आपके SYSTEM में इंस्टॉल्ड हैं, like NFS network file sharing जो होती है उससे आप Remote शेयर्स माउंट कर सकते हो, रीड कर सकते हो। तो ये इंटरेस्टिंग हो सकता है हमारे लिए, पोर्ट 111। और इसको पोर्ट मैपर बोला जाता है क्योंकि बाकी सर्विसेज पता चलती हैं। खैर ये यूनिक्स बेस्ड सिस्टम्स के लिए ज़्यादा यूज़ होता है, Windows पे है तो ये स्टैंड आउट करता है, तो जो स्टैंड आउट कर रहा है उसको आपको ऑब्जर्व ऑब्जर्व करना है, तो इसीलिए मैं इसको खोल के देखता हूँ कि इस पर क्या दिखता है। तो अगर आपको पता करना है कि NFS like अगर कोई नेटवर्क शेयर ओपन है तो मैं शो माउंट करूँगा, शो माउंट माइनस ई, और यहाँ पर मेरा शक सही था। तो एक शेयर ओपन है जो आप माउंट कर सकते हो, एवरीवन लिखा हुआ है तो कोई भी कर सकता है। तो इसको माउंट करके देखते हैं कि एक्चुअली में, खैर आपको पहले माउंट पॉइंट बताना पड़ेगा। तो बाय डिफ़ॉल्ट आप अगर linux में है, काली में है, तो आप माउंट पॉइंट जो टेम्पररी होता है M N T slash M N T वो यूज़ कर सकते हो आप माउंट करने के लिए। तो उसके लिए आपको रूट परमिशन चाहिए स्यूडो, और माउंट करने के लिए आपके पास माउंट कमांड है।
ठीक है। और माइनस टी कौन सा टाइप है, तो ये नेटवर्क फाइल SYSTEM है, तो आप माइनस टी दोगे। NFS टाइप का है ये, ten dot ten dot ten dot one eighty और कॉलन, और पाथ क्या है माउंट का, मतलब जो माउंट पॉइंट है वो क्या है, साइट बैकअप्स। और कहाँ करना है वो आपको एम एन टी पे करना है, जो कि डिफ़ॉल्ट होता है। आप चाहे तो कुछ और दे सकते हो, लेकिन ये डिफ़ॉल्ट होता है माउंट पॉइंट टेम्प्ररी। तो अभी हो जाता है, तो उसके अंदर जाके देखते हैं कि एक्चुअली इसमें है क्या। तो मैं जाता हूँ C D M N T. इसके अंदर ये थोड़ा टाइम लेगा क्योंकि ये Remote माउंटेड है, तो नेटवर्क के ऊपर डिपेंड करता है कितना फास्ट काम करेगा। तो यहाँ पर कुछ फोल्डर्स हैं, मेरे ख्याल से ये A S P net client लग रहा है कि ये वेब सर्विस से रिलेटेड है। डिफ़ॉल्ट, ग्लोबल, मीडिया, ये मुझे इंटरेस्टिंग लगा। Umbraco या उम्ब्रेसो, जो जो भी इसको बोलते हैं, मुझे जज मत करना, मुझे नहीं बोलना आता है क्या बोलते हैं इसे, Umbraco बोलते हैं। तो ये एक्चुअली में एक वेब, वेब एप्लीकेशन हो सकता है या सर्विस हो सकती है, कोई फ्रेमवर्क हो सकता है जो कि हमारा नेक्स्ट पाथ हो सकता है, मुझे पता नहीं कि है कि नहीं। तो मैं जाता हूँ सीडी में और इसके बारे में आपको रिसर्च करना है। तो जो भी नया पता चल रहा है ना, अगर आपको नहीं पता इसके साथ क्या करना है तो प्लीज़ रिसर्च करें, बस उससे आगे बढ़ पाओगे। तो उसके बाद यहाँ पे बहुत कुछ है एक्चुअली, तो आ, हम हमको रिसर्च करना पड़ेगा कि इसमें आ, मतलब है क्या। तो मैंने यहाँ पर पोर्ट 80 खोला हुआ है, तो पोर्ट 80 पे आपको ये वेब पेज मिलता है, एक्मे विजेट्स। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या हो सकता है पोर्ट 80 के बाद, कि हमको directory बूट ब्रूट फोर्सिंग करनी है। तो मैं गो बस्टर चलाता हूँ। तो नॉर्मल कमांड है लाइक डी I R, मुझे फजिंग करनी है। फिर मैंने I P दे दी जो हमारा टारगेट है, और वर्ड लिस्ट मैंने नॉर्मल वाली चूज़ करी है, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट सबसे कॉमन वाली। और थ्रेड्स मैंने बढ़ा दी 25, और एक्सटेंशन पी एच पी और टी एक्स टी मुझे लिस्ट करना है। और जो स्टेटस कोड्स हैं 404 403 उनको मुझे नहीं दिखाना है, वो मेरे काम के नहीं है। तो उसको रन करते हैं और देखते हैं क्या क्या ये डायरेक्टरीज निकालता है। खैर फास्ट ही है, ये सब नॉर्मल वाली निकाल दी इसने। तो जो आप यहाँ पर देख रहे हो ना, products, people, about us, contact, यही सब दिखा रहा है, कुछ नया नहीं है। तो एक एक करके जाके देखो कि कुछ इंटरेस्टिंग मिल रहा है क्या आपको। पीपल, यहाँ यहाँ पर आप फुटर में देखिए कि यहाँ Umbraco लिखा हुआ है, तो ज़रूर इससे कुछ लेना देना होगा। यहाँ भी हम Umbraco लिखा हुआ है, तो हम सर्च करते हैं Umbraco है क्या। Flexible open source C M S, okay, तो ये वर्डप्रेस जैसा सी एम एस है। तो इसको देखते हैं कि इसका लॉगिन पाथ अगर हमको मिल जाए तो पता चल जाएगा कि कैसे लॉगिन करना है इसमें। तो लॉगिन, खैर मैं ना इसके लिए कोई एक्सप्लॉइट सर्च करता हूँ, एक्सप्लॉइट सर्च करता हूँ क्योंकि यही हमारा पाथ है कि अगर इससे कुछ लेना देना है तो RCE ही होगा इनिशियल एक्सेस के लिए। तो यहाँ पर एक गिटहब रिपोजिटरी मिल रही है RCE के लिए, शायद इसी का यूज़ करना होगा। तो जो ये फाइल है एक्सप्लॉइट डॉट पाई, इस पर जाते हैं और इसको कॉपी करते हैं पूरी फाइल को।
और फिर हम खोलते हैं जी एडिट एक्सप्लॉइट, सॉरी उस फोल्डर में जाते हैं, um, O S C P H T B remote G edit exploit dot py. So इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। अभी इसमें, अ, ये देखना है कि इसका लॉगिन पाथ वगैरह ये क्या चीज़ एक्सप्लॉइट कर रहा है और एक्चुअल में क्या-क्या चाहिए। तो इसको यहाँ पर देखो यूज़र चाहिए, पासवर्ड चाहिए, तो हमको अ-, अभी तो ये काम नहीं आएगा क्योंकि हमको पहले यूज़र नेम और पासवर्ड निकालना पड़ेगा। होस्ट कमांड तो सब नॉर्मल है और यहाँ पर पाथ दिया हुआ है, अ, यहाँ पर आप देखो तो यू आर एल लॉगिन का जो पाथ है वो ये है, अम्ब्रेको बैक ऑफिस। तो अम्ब्रेको पहले हम यहाँ पे कॉपी करके देखते हैं कि इस पाथ में क्या मिलता है। अम्ब्रेको, ओके, तो हमको एक लॉगिन पेज मिला है, तो चलो ठीक है, एक काम हुआ कि लॉगिन पेज तो मिल गया, मतलब पता चला कहाँ से लॉगिन करना है, लेकिन यूज़र नेम पासवर्ड हमको नहीं पता। हम चाहे तो डिफ़ॉल्ट लगा सकते हैं एडमिन एडमिन, लेकिन ये काम नहीं करेगा। एडमिन पासवर्ड ये भी काम नहीं करेगा, पास वन टू थ्री। इसके डिफ़ॉल्ट पासवर्ड्स देख लेते हैं, Umbraco default passwords, default passwords, resetting the admin password, default is admin and test. तो टेस्ट मैंने नहीं किया था, टेस्ट देख लेता हूँ। टेस्ट, ओके, ये फेल्ड है, मतलब डिफ़ॉल्ट पासवर्ड नहीं है, तो हमको कुछ ना कुछ और करना पड़ेगा, लाइक, uh, ब्रूट फोर्स, या ब्रूट फोर्स तो खैर मुझे यहाँ पर लगता नहीं है ब्रूट फोर्स करना चाहिए, इतना, uh, पेक्यूलियर सा वर्कफ्लो तो नहीं हो सकता। तो कुछ और ट्राई करते हैं। हमको, uh, अम्ब्रेको का ना एक शेयर मिला था यहाँ पे, तो ये जो शेयर है इस पे हम अगर कुछ ढूंढ पाएँ, लाइक कन्फिग फाइल में कुछ पासवर्ड्स वगैरह होते हैं, लाइक वर्डप्रेस पे डब्ल्यू पी कन्फिग फाइल होती है जहाँ पर डेटाबेस के पासवर्ड्स होते हैं, तो यहाँ पर भी मैं ढूंढ सकता हूँ कि, अ, कुछ पासवर्ड्स मिल सकते हैं क्या। तो हमने देखा था कि, अ, यहाँ पर अगर और इन्यूमरेट करें app browsers, app data, app plugin, तो बहुत सारे डायरेक्टरीज हैं। तो वेब डॉट कन्फिग पर देखते हैं। खैर वेब डॉट कन्फिग पर कुछ खास होता नहीं है, लेकिन एक बार चेक कर लेते हैं, um, कुछ इंटरेस्टिंग दिखे तो। आई डोंट थिंक कुछ इंटरेस्टिंग है इसमें। मे बी हम ग्रैप कर सकते हैं, ग्रैप पास, तो network host user name password, तो कुछ है तो नहीं यहाँ पे। आ, आगे पीछे अगर देखूँ तो आगे पीछे भी कुछ नहीं है। ओके, तो यहाँ पर तो कुछ नहीं मिला। फिर से अगर ट्राई करते हैं अम्ब्रेको पासवर्ड फाइल, अगर मैं सर्च करता हूँ तो Database connection credentials maybe. तो यहाँ पे मुझे कुछ देखा web dot config, there is a, there is just the following line connection string. Okay, your connection string clearly shows that you are using default SQL server CE database umbraco dot S D F. ये ओके ओके यहाँ पर देखो, इसने लिखा हुआ है ऐप डेटा के अंदर आपको ये जो एस डी एफ फाइल है इसमें आपको क्रेडेंशियल्स मिल सकते हैं, तो वो ट्राई करते हैं। ऐप डेटा हमारे पास फोल्डर है ऐप डेटा, ओके ये, ये स्लो है, ठीक है, मैंने पहले बोला। तो यहाँ पे ओके, यहाँ पर एक फाइल है मेरे पास umbraco dot S D F, लेकिन मुझे आइडिया नहीं है कि इसको खोले कैसे, मतलब ये एस डी एफ फाइल को खोलते कैसे हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है क्या, यू कैन कन्वर्ट सर्वर, तो यहाँ पे तो कुछ नहीं दिया है। It seems that you are using S Q L server C E N not. Okay, देखते हैं हाउ टू ओपन, बस रिसर्च करो, बस वही खेल है, सब आना चाहिए। How to open S D F file, how to open S D F file, download and install pervasive P S Q L. तो ये बहुत पेक्यूलियर, बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ हमको करनी पड़ेगी यहाँ पे। How to open an S D F file, S D F, इसका full form server compact edition, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, S D F file full form special data file, पता नहीं है, I don't know, don't have much. Download and install LINQPad. तो ये बहुत इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए क्योंकि ये इजी मशीन है, तो आई डोंट थिंक कि इतना मुश्किल होगा। uh, मुझे इशारों से लग रहा है कि हम कोई कोड एडिटर में इसको खोल सकते हैं, like V S code and all. लेकिन अगर मैं इसको जी एडिट में खोलता हूँ तो क्या मतलब क्या मिलता है मुझे अगर मैं खोलूँ इसको, एस डी एफ क्या खुलता है, आ, खुल रहा है शायद ये अभी भी, बहुत स्लो है क्योंकि बहुत बड़ी फाइल है, आई थिंक इतनी बड़ी फाइल है। ओके ओके अभी भी खुल ही रहा है, इट्स लोडिंग। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो बहुत बड़ी फाइल है, आई थिंक ये के बीस पे है, तो ये बहुत टाइम लेगी, आई थिंक इतना टाइम लगना नहीं चाहिए, बहुत टाइम लेगी। तो एक और फैसिलिटी है जो मुझे याद है, जो मैंने पहले करी हुई है, आई थिंक वो हम ट्राई कर सकते हैं। हम ट्राई कर सकते हैं, एक यूटिलिटी होती है स्ट्रिंग्स के नाम से, जहाँ पर आप अगर कोई एस के स्ट्रिंग्स होगी या यूनिकोड स्ट्रिंग्स होंगी किसी बाइनरी में तो वो आप फेच कर सकते हो। लाइक उसमें भी होता है ना, लाइक मालवेयर को हम एनालाइज करते हैं तो स्ट्रिंग से पता चल जाता है कि कौन कौन से होस्ट पे वो क्वेरी कर रहा है या कॉमन पैटर्न्स होते हैं वो देख सकते हैं हम। तो इसमें भी ट्राई करते हैं स्ट्रिंग्स, स्ट्रिंग्स Umbraco, dot S T F. तो यहाँ पर इसने दिखाया, लेकिन जल्दी दिया है as compare to our G edit, तो इसने जल्दी दिखाया। तो इसमें बहुत कुछ है देखो, तो इसमें हो क्या सकता है, हमको क्रेडेंशियल ढूंढना है तो हमको पासवर्ड्स ढूंढने हैं। अगर पास नाम की स्ट्रिंग हम ग्रैब करें तो शायद हमें मिल सकता है वो पासवर्ड। लेकिन अगर मैं ऐसे इसको स्क्रॉल करता जाऊंगा तो यहाँ पे मुझे कुछ यूज़र दिख रहे हैं, एस स्मिथ, एडमिन, दो यूज़र्स मिल गए, एस स्मिथ और एडमिन। तो यहाँ पे, अ, मतलब प्रॉमिसिंग है, मुझे मिल सकता है पासवर्ड, लेट्स सी और आगे क्या कर सकते हैं। तो SYSTEM, SYSTEM कुछ आईपीस दी हुई है यहाँ पे, एडमिन दिया हुआ है, तो एडमिन यूज़र नेम तो चलो एडमिन है, इतना पता चल गया। उसके बाद let's scroll up, I think मुझे ग्रैप ही करना चाहिए, that's a better option. Okay okay okay, यहाँ, यहाँ पर देखिए, अ, यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, अ, admin, admin at H T B dot local, और यहाँ पर कुछ हैशेस दिए हुए हैं। तो देखो हैश एल्गोरिथम शा वन है, तो ये पासवर्ड हो सकता है इसका, क्योंकि ये admin at H T B dot local दिया हुआ है, तो ये यूज़र नेम होगा और ये पासवर्ड होगा, शा वन पासवर्ड होगा। इसको मैं क्रैक करके देखता हूँ क्रैक स्टेशन से, क्रैक स्टेशन डॉट नेट। आप चाहे तो जॉन हैश कैट जो भी यूज़ करना चाहे कर सकते हो। मैं ये चेक कर रहा हूँ कि इसमें होता है कि नहीं, अगर नहीं होता तो वही वाला ट्राई करेंगे। ओके, ये हो गया, क्रैक हो गया, अम, क्रैक स्टेशन से ही हो गया। तो इसका पासवर्ड मिला मुझे बेकन एंड चीज़, तो इसको मैं पेस्ट करता हूँ पासवर्ड में, यहाँ पर लॉगिन करके देखते हैं। और admin at H T B dot local था आई थिंक इसका यूज़र नेम। तो it seems it's logged in, हाँ ये काम कर गया। तो फाइनली हम लॉग्ड इन हो चुके हैं, हमारा पहला बड़ा काम हो चुका है कि we have to gain access, user name मिल गया, पासवर्ड मिल गया। तो अब वो याद करो जो हमने एक्सप्लॉइट ढूंढा था, ठीक है, एक्सप्लॉइट डॉट पाई, इसको बंद करते हैं और इस एक्सप्लॉइट को रन करते हैं, Python three exploit, exploit, Python, I think exploit नाम से ही है ये। What's happening? Okay, I, I think मैंने, uh, जी एडिट मैंने सेव नहीं किया, सो सॉरी फॉर दैट। इतना, इतना सिली कैसे हो सकता हूँ मैं। Umbraco exploit फिर से करते हैं, इसको सेव करते हैं। Let's go again, exploit, copy the whole thing. बहुत स्लो है वो, अप टू डाउन बहुत स्लो होता है। And then paste, save, and again let's try python three exploit dot py. इसका यूसेज मिल जाएगा तो पता चल जाएगा हाउ टू यूज इट। तो exploit dot py minus u, हमारा यूज़र नेम था admin at H T B dot local और पासवर्ड था बेकन एंड चीज़। उसके बाद आई हमारा होस्ट क्या ten dot ten dot ten dot one eighty और कमांड कौन सा रन करना है, आई थिंक अभी मैं सिर्फ हु एम आई रन कर रहा हूँ, बस चेक करने के लिए ये काम कर रहा है कि नहीं। ओके, Missing in invalid U R L okay इसको पूरा स्कीम, हमको पूरी स्कीम देनी पड़ेगी। H T T P, I think it should work now. Okay, तो आउटपुट जो हु एम आई का है वही मिल रहा है, तो ऑब्वियस है कि ये काम कर रहा है। तो अब हमारा सिंपल एक ही काम बचा है, इसको ना मैं यू माउंट कर देता हूँ क्योंकि हमारा माउंट का काम खत्म हो चुका है। तो I am just U mount, sudo करना पड़ेगा यू माउंट। तो जो माउंट पॉइंट आपका लोकल जहाँ पर आपने माउंट किया है, uh, तो उसको आपको यहाँ पर आर्ग्यूमेंट में देना है। तो आप हटाओ और ये हो चुका है अनमाउंट। अब मैंने, अब मैं क्या कर रहा था, okay I was setting a listener, so home tech hacker O S C P H T B remote, so I will do R L wrap four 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 four. लेकिन जो हमको पेलोड देना है that is to be a PowerShell payload. तो हम जाते हैं रिवर्स रेव शेल्स डॉट इन पर, और मेरी I P आपको दिख रही होगी टॉप राइट में ten dot ten dot fourteen dot eleven, और पोर्ट है फोर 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 फोर। और powershell का जो बेस सिक्सटी फोर पेलोड है जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद, पसंद है वही मैं यूज़ करूँगा। तो आई विल कॉपी दिस और यहाँ पर मैं पेस्ट करता हूँ। अब देखते हैं कि ये रन करता है कि नहीं फोर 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 पे। ओके, इट्स नॉट रनिंग, ये गलत है। आईपी तो मैंने सही दी है, कुछ और प्रॉब्लम है यहाँ पे। Error parsing, system can not find the file specified, PowerShell it's not found, maybe PowerShell dot E X E काम करेगा और maybe not, I am wrong. Okay, एक बार ट्राई कर लेते हैं powershell dot E X E. तो जितना भी powershell को छोड़कर था आ, वो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। Sorry sorry, copy and then PowerShell dot E X E, paste it and then again try. <clears throat> No, it's not working. There is some, some problem. Um, PowerShell ये बार बार टाइप करना, बार बार पीछे जाना बहुत प्रॉब्लम देता है। तो आई थिंक ये C M D dot E X E पे रन हो रहा होगा। तो um, C M D dot E X E अगर मैं ट्राई करता हूँ, C M D dot E X E slash C who am I, इसका आउटपुट मुझे क्या मिलता है वो देखते हैं। जस्ट टू नो कि बैकग्राउंड में चीज़ें काम कैसे कर रही हैं। तो ये ऐसे काम नहीं कर रहा, तो इसको हटाते हैं, ये ऐसे देखते हैं, ये भी काम नहीं कर रहा। Who am I, just who am I काम कर रहा है। सो हु एम आई तो यहाँ पे नहीं है। PowerShell dot E X E simple ये काम कर रहा है क्या? आई थिंक इट डस, ये तो काम कर रहा है, बट बेस सिक्सटी फोर पे शायद ये काम नहीं कर रहा है। तो I think we we should try a more जनरल पेलोड, तो ये अटक गया, मतलब उसने powershell खोल लिया होगा बैकग्राउंड में। तो अभी इसको ऐसे ट्राई करते हैं, बट ये एनकोडिंग की इशू देगा हमें, बहुत ज़्यादा इशू देगा एनकोडिंग का, इसलिए मुझे ये करना पसंद नहीं है। बार बार उसमें स्लैश डालना पड़ता है आपको, क्योंकि आप यहाँ से रन कर रहे हो। तो एक काम आप कर सकते हो कि you download netcat into that machine cert util से, लेकिन उसके लिए आपको पता करना पड़ेगा कि करंट डायरेक्टरी में आपकी राइट परमिशन है कि नहीं। तो एक तरीका ये है कि आप यहाँ पे एक पाइथन सर्वर खोल लें, O S A P tools I think, तो पाइथन एम, यहाँ पर मेरे पास netcat N C dot E X E है, तो मैं उसको कॉपी करके देखता हूँ और देखता हूँ कि यहाँ पे 200 आ रहा होगा तो वो फैच हो जाएगी। तो cert util dot E X E F U R L cache H T T P ten dot ten dot forty dot eleven slash N C dot E X E, और फिर N C dot E X E की तरह ही इसको स्टोर करना है। तो अगर ये फैच हो रही होगी यहाँ से तो वो काम कर रहा है, लेकिन ये फैच नहीं हो रही है तो बस वही काम नहीं कर रहा है, क्या कर सकते हैं। इसको मैं ई एक्स ई हटाता हूँ और ऐसे करते हैं, तब भी काम नहीं कर रहा है। It's not working, there is something wrong with my command. I think मैं इस टूल को शायद गलत यूज़ कर रहा हूँ। मैं पहले चेक कर लेता हूँ कि ये टूल एक्चुअली में यूज़ होता कैसे है। मेरे पास, मैंने शायद देखे थे कुछ और भी आर्ग्यूमेंट्स थे इसमें कमांड के अलावा। तो यहाँ, यहाँ पर आप देख सकते हो मैं सही था कि मैं गलत यूज़ कर रहा हूँ इस टूल को। कमांड कौन सा रन करना है, like cert util powershell, ये हम माइनस सी में देंगे, लेकिन आर्ग्यूमेंट्स क्या होंगे उसमें वो हम अलग से देंगे माइनस ए में। तो मैं आर्ग्यूमेंट्स भी सी में ही दे रहा हूँ और कमांड भी सी में ही दे रहा हूँ, तो वही मेरी गलती है, तो इसको मैं चेंज करता हूँ। सी तो यही रहेगा, बाकी आर्ग्यूमेंट में मैं देता हूँ जो मैंने बेस 64 वहाँ पे डाला था, यही वाला, आ, ये वाला, यही मैं देता हूँ माइनस ई यूज़ करके आर्ग्यूमेंट्स यहीं पे देते हैं। इसको अब रन करते हैं, अब तो चल जा। ओके, आई थिंक ये चल चुका है और कनेक्शन आ चुका है। आप डी आई आर करो, एक कमांड रन करो तो फिर आपको मिल जाएगा। देखो यहाँ पर मिल चुका है। तो अब वही तरीका अपनाते हैं, सर्ट यूटिल माइनस एफ, क्योंकि हमको C M D reverse shell चाहिए, powershell नहीं चाहिए। तो नेटकैट डाउनलोड करते हैं। वन सॉरी वन नाइन टू नहीं है, आदत हो गई है इसकी। N C dot E X E, N C dot E X E, अगर राइटेबल होगा इस पाथ पे तो ये ओके, तो ये गेट कर लिया इसने। रा-, राइटेबल नहीं है, ठीक है, तो मैं, मुझे कहीं और जाना पड़ेगा। सी यूज़र्स, यूज़र्स में भी शायद मुझे नहीं होगी परमिशन, तो क्लासिक डॉट नेट पूल इसमें जाते हैं, C D classic dot net pool, इसमें कुछ नहीं है तो इस पर करते हैं सर्ट यूटिल।
यहाँ पर भी नहीं है परमिशन, तो हमको कहीं और जाना पड़ेगा। सी डी सी में जाता हूँ मैं और देखते हैं कि कहाँ हम राइट कर सकते हैं। तो साइट बैकअप्स पे तो शायद नहीं होगा। मैं जाता हूँ आई नेट पब पर, इसके अंदर आई थिंक टेम्प, टेम्प में भी शायद ही हो, will, will go in, uh, W W W root, root शायद उसमें हो जाए, यहाँ पे भी नहीं है, आई न्यू दैट। तो डब्ल्यू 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 रूट यहाँ पर मे भी हो सकती है, इट्स राइट हियर, ओके यहाँ पर हो गया। <laughs> तो यही, अ, यही जगह है जहाँ पर मैं राइट कर सकता हूँ। तो I open another listener इसी सेम पोर्ट पे। तो इस पे मैं, अ, आपको फॉर्मेट पता होना चाहिए कि कस्टम बाइनरीज कैसे रन करते हैं powershell पे, तो वो डॉट स्लैश से होती है। आई थिंक यही, यही स्लैश है, फॉरवर्ड स्लैश। तो एन सी और रिवर्स के लिए आपको सिंपल आई पे देनी है अपनी अटैकिंग मशीन की, और पोर्ट देना है जो आप लिसन कर रहे हो जिस पोर्ट पे, और कौन सी बाइनरी आपको, अ, चैनलाइज करनी है। तो C M D dot E X E, तो इसी का मुझे शेल चाहिए, मुझे powershell नहीं चाहिए, उसमें प्रॉब्लम बहुत आती है आगे के एक्सप्लॉइट्स पे, तो इसके लिए मुझे सी एम डी का चाहिए था। तो मैंने फिर से यहाँ पे लिसनर रन किया है और फिर से मैं इसको रन करूँगा तो मुझे एन सी का शेल मिल जाएगा। तो ये प्रॉपर शेल मिला है मुझे, सी स्लैश ये, अ, जो कि, अ, कमांड प्रॉम्प्ट का है। तो उसको हुआ मैं करके देख लेते हैं अभी मैं क्या हूँ, आई आई एस ऐप पूल ये हूँ मैं। तो local dot T x T तो ऐसे मिल जाएगा आपको, अ, like user dot T x T हम एच टी बी की भाषा में बोलते हैं। तो सी डी सी, फिर से मैं जाता हूँ classic, uh, C D users, um, classic dot net pool, इस पर कुछ था नहीं। और यहाँ पर मेरे ख्याल से local dot T x T या यूज़र फ्लैग नहीं है, सिर्फ एडमिन है और पब्लिक है, कोई यूज़र नहीं है यहाँ पे। तो इसलिए हमको अब डायरेक्टली जंप करना पड़ेगा प्रिवास्क पर। तो आई थिंक अब आपको समझ में आ गया होगा अब तक कि, अ, इनिशियल एक्सेस कैसे लिया मैंने। सिंपल मैंने एक, अ, वेब सर्वर इन्यूमरेट किया, दे देखा कौन सा सी एम एस रन हो रहा है, उसका मुझे, अ, एक शेयर मिला था जहाँ पर उसकी डिटेल्स लीक हो रही थी, क्रेडेंशियल लीक हो रहे थे। तो वहाँ से मैंने, अ, फाइल को रीड करके वहाँ से क्रेडेंशियल उठाया, पासवर्ड क्रैक किया, फिर एक्सप्लॉइट लगाया जो सी एम एस का एक्सप्लॉइट था, मतलब जो एक्सप्लॉइट मिला हुआ है उसका जो वल्नरेबल वर्जन है उस, उसका मैंने एक्सप्लॉइट लगाया, यूज़र नेम दिया, पासवर्ड दिया, प्रॉपर कमांड्स दिए, तो उससे मुझे आरसी मिल गया और अब मैं यहाँ पर हूँ। ये सिंपल थी, यहाँ तक चीज़ें बहुत सिंपल हैं, प्लेन है। लेकिन अब नई चीज़ें स्टार्ट होती है कि अब आप प्रिवास्क कैसे करोगे। तो प्रिवास्क के लिए आपके पास स्क्रिप्ट होती है विन पीस, वो आप रन कर सकते हो। तो मैं इसके अंदर जाता हूँ, इसके अंदर शायद मुझे राइट की परमिशन नहीं है, तो मैं जाता हूँ वापस सी डी, अ, इसके बाहर और I net pub W W W root.
यहाँ पर परमिशन है तो मैं यहाँ पर इसको राइट करूँगा सर्ट यूटिल, आई थिंक पीछे नहीं है तो मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से सर्ट यूटिल यहाँ तक, and then I should have winpeas, winpeas dot E X E and W P. छोटा छोटा नाम रखते हैं यार, बड़ा बड़ा नाम रख के भी हम कोई प्रॉब्लम होगी। Not found, okay winpeas found नहीं है इस डायरेक्टरी में, तो मैंने किस नाम से सेव करी है आई थिंक देख लेते हैं। विन पीस 6486, अच्छा दोनों वर्जन के लिए है, तो मैं अभी 64 करता हूँ। पहले चेक कर लेना कि आपका SYSTEM आर्किटेक्चर क्या है, SYSTEM इन्फो से चेक कर लेना। तो मैं चेक कर लेता हूँ SYSTEM इन्फो, अगर 64 बिट होगा तो ये काम करेगा, 32 बिट के लिए 32 बिट का विन पीस, ओके 64 बिट है तो ये काम कर जाएगा। और Windows का वर्जन है Windows सर्वर 2019, ठीक है, तो ये चीज़ डिफरेंट है। अम, अब इसको मैं पेस्ट करता हूँ, मतलब ट्रांसफ़र करता हूँ वहाँ से अपने मशीन से, तो ये आ चुकी है। अब इसको रन करते हैं W P dot E X E. ये बहुत ज़्यादा आउटपुट देती है, तो मैं रेकमेंड करूँगा कि किसी फाइल में स्टोर कर लो आउटपुट और फिर उसको अपनी मशीन में ट्रांसफ़र करके फिर पढ़ो, आसानी से एनालाइज करो इत्मीनान से। तो यहाँ पर वो स्क्रॉल होते जाएगा, होते जाएगा, होते जाएगा, फिर आप ऊपर वाला देख नहीं पाओगे, तो उससे बेटर है। तो यहाँ पर कुछ सी वीज़ मिले हैं मुझे, आप देखिए, अ, कुछ SYSTEM कर्नल एक्सप्लॉइट्स मिले हैं, लेकिन, अ, SYSTEM इन्फो देख के मुझे ऐसा लगता नहीं है कि वो काम करेंगे, क्योंकि बहुत सारे हॉट फिक्सेस अप्लाइड हैं। मे बी कुछ काम करें, आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन हम कुछ अच्छा तरीका देखते हैं उसके अलावा। कर्नल एक्सप्लॉइट्स बहुत कॉमन नहीं है किसी भी, अ, ओ एस सी पी जैसे एग्जाम में, तो आजकल के SYSTEM वैसे भी नहीं होते कर्नल एक्सप्लॉइटेबल नहीं होते, बहुत अपडेटेड होते हैं, तो वो रियल वर्ल्ड सिनेरियो भी नहीं बोल सकते हम, तो इसीलिए I am not promoting that. Prompt for non Windows binaries, ये कुछ खास नहीं है, पी एस में भी कुछ नहीं है। Privilege users, nothing interesting here, okay on bound. आप बस देखते जाइए जो जो आपको कॉमन चीज़ें दिख रही हैं, अ, जो कि रेड में हैं, उसको एनालाइज करो। मतलब काफ़ी सारे फॉल्स पॉजिटिव हो सकते हैं जो कि काम के नहीं हैं आपके, तो बस, अ, कैरिड अवे मत हो जाना। यहाँ पर एक चीज़ देखिए कि ऐसी इम्पर्सनेट प्रिविलेज अनेबल्ड है। जिसने भी CTF पहले खेला है Windows का, उसको पता होगा कि इसका मतलब क्या होता है, इसको हम कैसे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। इसका एक बहुत पॉपुलर एक्सप्लॉइट स्वीट है पोटैटोस के नाम से, जिसमें सबसे कॉमन है जूसी पोटैटो, जिसका हम यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है उसको यूज़ करना। गोल्डन प्रिविलेज एक्सप्लॉइट करता है ये, लेकिन एक लिमिटेशन इसकी ये है कि हमने देखा था कि ये Windows का वर्जन क्या है, Windows सर्वर 2019 है ये, तो इतने नए वर्जन में ये वाला एक्सप्लॉइट काम नहीं करता, तो मतलब ये चीज़ काम नहीं करेगी। तो अगर ये काम करता तो बहुत ईजी हो जाता हमारे लिए, लेकिन अभी मैं नहीं कर रहा हूँ उसको, मैं किसी और CTF मशीन में समझा दूंगा, लेकिन अभी के लिए इसको छोड़ देते हैं। कुछ और चीज़ देखते हैं यहाँ पे। Auto login credentials were found, default user name admin है, इसका कोई पासवर्ड नहीं मिला मुझे, तो कोई किसी काम का नहीं है। Leaked handlers, nothing interesting. Okay, Looks like you can modify और स्टार्ट स्टॉप सम सर्विस। तो ये इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर देखिए कि कोई सर्विस से रिलेटेड आपको कोई एक्सप्लॉइट मतलब कोई इंफॉर्मेशन uh, मिलती है विनपीज में ना, तो वो उसको आइडेंटिफाई करो, क्योंकि सर्विस हो सकता है बहुत टाइम पे कि एक एलिवेटेड प्रिविलेज से रन हो रही हो, लाइक लोकल SYSTEM, अगर कि मतलब लोकल SYSTEM की बात करूं तो वो SYSTEM प्रिविलेज है, तो अगर उसके बिहाफ में उसके प्रिविलेज से परमिशन से कोई सर्विस रन हो रही है और आप उसको मॉडिफाई कर सकते हो, लाइक उसका पाथ चेंज कर सकते हो कि ये रन हो रही है, इसको मैं रिस्टार्ट करूंगा और ये पाथ दे दूंगा, ये बाइनरी दे दूंगा, लाइक मेरा नेटकैट लिसनर या मेरा एक्सप्लॉइट, तो वो रन करेगी SYSTEM प्रिविलेज से। तो ये हमारा एक जूसी पॉइंट है जहां पर आप देख सकते हैं कि what can you do to proceed further. तो आर एम एस वी सी है, एग्जीक्यूट कर सकते हो इसको आप, लेकिन ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये है ऊसो एस वी सी, ऊसो एस वी सी कोई सर्विस है, तो इस पर आपकी सारी एक्सेस है, लाइक मॉडिफाई कर सकते हो, स्टार्ट कर सकते हो, स्टॉप कर सकते हो, सब कर सकते हो इसके साथ। तो इस, इसको करके देखते हैं कि व्हाट डू यू, मतलब पहले तो इन्फॉर्मेशन निकालनी पड़ेगी कि ये सर्विस है किस बारे में, क्या बिन पाथ है इसका और किस किस परमिशन से रन हो रही है। तो हम क्वेरी करेंगे एस सी, एक कमांड है क्वेरी करने के लिए, एस सी क्वेरी, सर्विस का नाम दे दो ऊसो एस वी सी। तो यहाँ पर आप देखिए कि इसने कुछ कॉमन इन्फॉर्मेशन बताई है, स्टेट रनिंग, अभी रन हो रही है, अभी स्टॉप्ड नहीं है, तो रनिंग के टाइम पे मॉडिफाई नहीं कर सकते हो आप। टाइप विन थर्टी टू प्रोसेस, इसमें ज़्यादा कुछ बताया नहीं हुआ है, तो मेरे ख्याल से लिस्ट ऑल टाइप से कोई कमांड होता है, नहीं मैंने गलत लिया है, तो आई थिंक क्वेरी, इसमें कुछ चीज़ें होती हैं जो मैं टाइप करता हूँ तो मुझे ऑल मिल जाएगी इंफॉर्मेशन, नहीं तो मुझे यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा कि आ, सारी इन्फॉर्मेशन कैसे लिस्ट करते हैं, मुझे याद नहीं है। S C Q C I think ये रन करके देखते हैं, Q C S V C, ये भी उतना ही बता रहा है लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा बताया इसने। बाइनरी पाथ नेम देखो, एस वी सी होस्ट है, तो यहाँ पर इसको मैं अगर मैं चेंज कर सकता हूँ तो that would be very important, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टार्ट नेम है लोकल SYSTEM, तो ये SYSTEM प्रिविलेज से रन हो रही है, हाईएस्ट प्रिविलेज से रन हो रही है, उसके परमिशन से रन हो रही है, तो that is very interesting for us. अगर इसका बिन पाथ चेंज कर पाऊँ मैं और इसको मैं आ, मतलब रीस्टार्ट कर पाऊँ सर्विस को, तो I will be getting a shell with the privilege of a system, मतलब SYSTEM अकाउंट। तो ये ऑटो स्टार्ट है, ये भी हमारे लिए बहुत अच्छी बात है क्योंकि रीस्टार्ट करता हूँ SYSTEM तो ये ऑटो स्टार्ट हो जाएगी। तो इसको चेंज करने के तरीके देखते हैं, वो भी मैं रिसर्च करने वाला हूँ क्योंकि मुझे आता नहीं है, मतलब मैं भूल चुका हूँ, मैं याद नहीं रखता सब, मेरे नोट्स में होगा। तो S C query all for a service, ऐसे ही मैं गूगल में सर्च करते रहता हूँ कि ऑल के लिए क्या सर्च करते हैं, collect each information and status in Windows. तो यहाँ पे बहुत कॉम्प्लेक्स कमांड है, मुझे कॉम्प्लेक्स चीज़ें नहीं चाहिए।
आई थिंक जो मुझे चाहिए था वो तो मिल चुका है, लेकिन स्टेट ऑल नहीं, C query state all, it's not state all, something मुझे लिस्ट करना है, तो मुझे सारी चीज़ें लिस्ट करनी है इसके बारे में। I think I am not getting it, point I. तो ठीक है, फ़िलहाल तो मैं स्ट्रगल कर रहा हूँ एक सर्विस के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए कैसे करते हैं, तो वो बाद में देख लेंगे, अभी फ़िलहाल के लिए आगे बढ़ते हैं। तो मुझे आ, किसी सर्विस का बिन पाथ चेंज करना है, S C change bin path for a service. तो ये देख लेते हैं ये कैसे करते हैं। Modifying the path to executable for a Windows service. तो ये कमांड मिल चुका है, एस सी कन्फिग लिखना है, फिर वो सर्विस का नाम, फिर बिन पाथ एंड देन. तो आ, आपको अगर ध्यान होगा तो हम बिन पाथ में आर्ग्यूमेंट्स भी दे सकते हैं। लाइक यहाँ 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 पर देखिए इसने आर्ग्यूमेंट दिए हुए हैं तो हम भी दे सकते हैं। तो हम चेंज करते हैं इस सर्विस का bin path, S C config so S V C bin path, यही था आई थिंक, बिन पाथ ऐसा ही था ना, हाँ। उसके बाद आ, हमको देना पड़ेगा N C dot E X E जो कि इसी पाथ पे है, लेकिन इसका पूरा पाथ देना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे नहीं होगा, पूरा पाथ दे दो, C W W W root, sorry I net pub W W W root and then N C dot E X E I net pub. उसके बाद इसमें आप आर्ग्यूमेंट्स दो, जैसे कि आप रिवर्स लिसनर सेट मतलब reverse shell लेते हो ना नेट कैट से, वैसे आपको यहाँ भी करना है। तो four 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 E पे है C M D dot E X E. बस यही है आपका बिन पाथ यही रहेगा। बस चेक कर लो कि आपने कमांड पेलोड सही लगाया है और बस सब सब चंगा। उसके बाद यहाँ पर सक्सेस आएगा तो मतलब है कि आपने मॉडिफाई कर लिया। तो फिर से आप चेक करो कि उसी करके कि ये मॉडिफाई हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि इसका बिन पाथ मॉडिफाई हो चुका है। तो अब हमको कुछ नहीं करना है, बस इस सर्विस का जो बिन पाथ है, मतलब सर्विस स्टार्ट होने के बाद कौन सी बाइनरी रन होती है वो तो चेंज कर दिया हमने। तो जो रन होगा वो हमारा कोड रन होगा। तो इसके पहले कि वो रन हो, पहले सेटअप करते हैं लिसनर, और कम, काम हो चुका है। हम इस सर्विस को स्टॉप करके स्टार्ट करना पड़ेगा, तो उसकी परमिशन भी है हमारे पास। तो S C I think stop होगा कमांड यहाँ पे, एस सी स्टॉप। तो ये स्टॉप पेंडिंग है, ऐसी स्टेट पे होती है ये। और फिर स्टार्ट करते हैं इसको, स्टार्ट करते हैं और लिसनर मिल चुका होगा और ये मिल चुका है। और मतलब SYSTEM थर्टी टू देख के लग रहा है कि ये SYSTEM शेल ही है हमारे पास, तो हमको SYSTEM मिल चुका है, एंटी अथॉरिटी SYSTEM. तो आई होप बहुत ही ईजी मशीन थी, I know, लेकिन एक डिफरेंट पाथवे बताना था आपको, सारे के सारे पाथ जो आप फॉलो कर सकते हो Windows मशीन एक्सप्लॉइट करने के लिए। ये भी एक तरीके का पाथ है, तो ये बेस बनाता है आपका, ये स्ट्रॉन्ग करता है, आगे की मशीन्स पे काम आएगा जहाँ सर्विसेज होती हैं, रजिस्ट्रीज होती हैं, कुछ प्रिविलेजेस होती हैं जो हम एक्सप्लॉइट करेंगे, या कुछ इंस्टॉलर्स की परमिशन होती है जो आप इंस्टॉल कर सकते हो एलिवेटेड प्रिविलेज के साथ। तो वो सब चीज़ें देखेंगे Windows पे कैसे काम करती हैं, उसका बेस बनाने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट था। तो अब जाते हैं हम सी डी यूज़र्स पे, administrator and grab the flag.
ये रुक रुक क्यों गया ये? Service did not respond to the start और control request in timely fashion. तो ये ये प्रॉब्लम है, आपकी सर्विस रुक जाएगी बार बार, तो ये आपको यहाँ पे इसको बेयर करना पड़ेगा। लेकिन ओवरऑल आपको शेल तो मिल रहा है ना, बस वही इंपॉर्टेंट है। तो इससे पहले कि वो रिस्पॉन्ड करना बंद कर दे, आप फिर से यहाँ पे फ्लैग जितना एटलीस्ट आप ले लें। तो सी डी डेस्कटॉप एंड उसके बाद D I R type root dot T X T. ये था काम हमारा, हमको root dot T X T मिल चुका है और ये फ्लैग, ये मशीन सॉल्व हो चुकी है। आई होप आपको समझ आई होगी, आपको अच्छी लगी होगी, और आगे भी आप वीडियोस ऐसे देखना चाहते हैं तो प्लीज़ शेयर करें इसको, बाकियों को भी नॉलेज मिले ऐसी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है यार प्रैक्टिकल नॉलेज। आप बोलते हो प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं बताते सर, बस थ्योरी बताते हैं, ब्रैग करते हैं ओएससीपी के बारे में और ये सब चीज़ें, गाइडेंस गाइडेंस ठीक है यार, कुछ करके तो बताओ। तो करके बता रहा हूँ, लेकिन आप देख नहीं रहे हो, तो you are just being ignorant, तो व्हाट कैन आई से। तो इसको भी देखो यार, ये की चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, आगे आपको बहुत काम आने वाली है करियर में। तो बस आज के लिए तो इतना ही था, और नेक्स्ट CTF वीडियो में कुछ अच्छी मशीन सॉल्व करेंगे, कुछ नए अटैक्स करेंगे, नई चीज़ें सॉल्व करेंगे। तो बस आगे के लिए ऐसे ही देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।